इंदनो पूरे खरगोन जिले में कलेक्टर की द्वारा नशा मुक्ती अभ्यान चलाया जारा है कई जगह नशे का व्यादिक धन्दा करने वालों के खिलाफ कारवाई भी की जारी है नशे से दूर रहने के लिए जन जाहरुकता अभ्यान भी चलाया जारा है खरगोन जिले के बढ़वा S.D.O.P. मनोज दिक्षित वसनावत थाना प्रभारी म.R.O.M.D. ने सनावत के डिगरी कॉलेज में सनावत के प्रतिष्टिस लोगों के साथ पहुचकर जन शेतना नशा मुक्ती अभ्यान की कारशाला आयोजित की डिगरी कॉलेज के बच्चों को नशा से दूर रखने जैसी सीख दी गई और सभी बच्चों से बढ़वा S.D.O.P. मनोज दिक्षित वसनावत थाना प्रभारी म.R.O.M.D. द्वारा अपेल भी की गई कि वाहन चलाते समय हेलमेट पहन कर ही घर से निकले पहले अपने आप को सुरक्षित करें किलाया जा रहा है उस संबन में जो कॉलेज और स्कूल्स में भी हम लोगों को जाकर वहाँ पर उनके वारे में करने के लिए आज समाजी संगठन और अन्य लोगों की मदद से एक आयोजन किया गया था जिसमें इनके कुप्रभाव और उसमें जो समस्याइं उत्पन हो रही है समाज में उनसे दूर रहने क्या उपाए हैं इसने डॉक्टर्स और अन्य समाज से भी बुलाई थे उटके संबन में आज एक कारशाला एजिट की गई ती उसी का आज जिए तरूप था इस तरीके सरसर बच्चों को समझाइज दी गई और क्या रिस्पांस मिला उपका रिस्पांस तो बहुत अच्छा मिला बच्चों ने बहुत जिहां से सुना हमारे जो विशेशक की लोग थे उन्होंने काफी अच्छा इस पर एक्टर्व दिया है और इसका हम ये मानते है कि एक अच्छा प्रभाव होगा और जैसा कहा जाता है कि अगर किसी खेट में एक मुठी चावल फेंके उसकी फसल बहुत ज़्यादा आती है उसी देश को लेकर हमने कुछ लोगों को बताया लेकिन इसका परणाम एक बहुत रूप में आए गया ऐसा मुझे प्रतित होग सनावत से अशोक कुमार शाकी रिपोट